चुनावी साल में कॉंग्रेस का हिंदुत्व कार्ड, कमलनात करवाएंगे धीरेंद्र शास्त्री की कथा कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष और पूर्व सीएम कमलनात अपने ग्रह शेत्र छिंदवाड़ा में 5 से 7 अगस्त तक पंडिक धीरेंद्र कृष्न शास्त्री की का आयोजन करवाने जा रही हैं, लेकिन अब इस लिस्ट में कॉंग्रेस नेता का नाम भी जुर गया है, मध्य प्रदेश में साल के अंत में विधान सभा चुनाव होने हैं, चुनावी साल में नेता लगातार कथावाचकों के बड़े बड़े आयोजन करवा रही हैं, और अ चिंदवाडा के सिम्रिया में इसके लिए करीब 25 एकर जमीन को किराये पर ले लिया गया है, आपको बता दें कि सिम्रिया में ही कमलनाथ ने 108 फीट उची हनुमान की मूर्ती बनवाई है, जिसके साथ ही एक मंदिर भी बनवाया है, इसी मंदिर के पास राम कथा का आयोजन होगा कथा को लेकर व्यवस्था चाक्चोबंध चिंदवारा की मारुती नंदन सेवा समिती के सन्योजक आनंद बक्षी पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ और सांसद नकुलनाथ धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री की कथा की तैयारियों में लग गए हैं, अब जब कॉंग् के कई बड़े नेता इस आयोजन में पहुचेंगे सिम्रिया हनुमान मंदिर के पास इस भव्य, आयोजन के लिए किसानों से 25 एकर जमीन किराये पर ली गई है, यहां तीन बड़े वाटरप्रूफ दोम खड़े किये जाएंगे, जिसमें एक लाख से ज्यादा लोग एक ब कोई बड़ा नेता धीरेंदर कृष्ण शास्त्री की कथा का आयोजन करवा रहा हो, इससे पहले शिवराज के कैबिनेट मंत्री गोविंद सिंह राजपूत और हरदीप सिंह डंग धीरेंदर कृष्ण शास्त्री की कथा करवा चुके हैं, वैसे भी चुनावी साल में मध् अड़सी आई हुई, है धोपाल में शिवराज के ही कैबिनेट मंत्री विश्वास सारंग पंडित प्रदीप मिश्रा की कथा करवा चुके हैं,